दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload पे। तो आज के सेशन में हम, इससे पहले वाली क्लास में मैंने ईवीएस में जो कुछ अलग से इम्पोर्टेंट चार पांच प्रश्न पूछे जाते हैं, मतलब आपके पंद्रह नंबर की जो कंटेंट थ्योरी होती है उसके अलावा भी चार पाँच नंबर आपको बाहर से पूछ लिए जाते हैं, जो कि क्लास सिक्स सेवन एट के साइंस के कुछ चैप्टर से पूछा जाता है। तो उसमें मैंने पहली क्लास ली थी जिसमें मैंने Solar System के बारे में बात किया था, सौरमंडल, वहाँ से प्रश्न पूछा जाता है। तो आज की पार्ट टू क्लास है जिसमें हम उपग्रह के बारे में देखेंगे और कुछ ग्रहों के बारे में देखेंगे। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने के पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए फिर बिना किसी देरी के आज की क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम सैटेलाइट के बारे में बात करते हैं, जिसको हम उपग्रह कहते हैं। तो एक उपग्रह जो होता है खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी तरह घूमता है जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। तो एक जो उपग्रह होता है या खगोलीय पिंड है जो ग्रहों के चारों ओर उसी तरह घूमता है जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। मानव निर्मित उपग्रह एक कृत्रिम पिंड है या ब्रह्मांड के बारे में या संचार के लिए जानकारी इकट्ठा करते हैं। तो मानव निर्मित उपग्रह जो होता है एक कृत्रिम पिंड कहलाता है या ब्रह्मांड के बारे में या संचार के लिए जानकारी इकट्ठा करता है। अंतरिक्ष में कुछ भारतीय उपग्रह होते हैं जैसे इनसैट, I R S, एजूसैट आदि। तो अंतरिक्ष में कुछ भारतीय उपग्रह हैं जैसे इनसैट, I R S या एजूसैट आदि इसको कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम मार्स के बारे में बात करते हैं। तो सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा जो करता है यह छः सौ सतासी दिन में करता है। कितना? छः सौ सतासी दिन में। और ये धुरी पर एक, एक चक्कर एक दिन में पूरा करता है। तो धुरी पर एक चक्कर एक, ठीक। और दिन चंद्रमाओं की संख्या कितनी होती है? दो होती है। दिन चंद्रमाओं की संख्या दो होती है। इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। तो इसे क्या कहा जाता है? लाल ग्रह कहा जाता है। या सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा जो होता है छः सौ सतासी दिन में पूरा करता है, अपने धुरी पर एक चक्कर एक दिन में करता है। और दिन चंद्रमाओं की संख्या दो होती है, इसे लाल ग्रह भी कहा जाता है। चलिए अब हम जुपिटर के बारे में देखते हैं। तो जुपिटर जो होता है या सूर्य की एक परिक्रमा जो होती है ग्यारह वर्ष ग्यारह माह लगभग बारह साल लगता है इसको करने में। ग्यारह वर्ष ग्यारह माह या लगभग बारह साल मान लीजिए सूर्य की एक परिक्रमा करने में। और वहीं अक्ष पर एक चक्कर इसको नौ घंटे छप्पन मिनट लगता है। कितने? नौ घंटे छप्पन मिनट। और चंद्रमाओं की संख्या लगभग तिरपन होती है। ठीक। तो सूर्य की एक परिक्रमा जो होता है ग्यारह वर्ष ग्यारह माह लगभग बारह साल में पूरा करता है। अक्ष पर एक चक्कर नौ घंटे छप्पन मिनट में करता है। चंद्रमाओं की संख्या लगभग तिरपन। अब हम शनि के बारे में देखते हैं। तो सूर्य की एक परिक्रमा जो होती है वह उनतीस वर्ष पाँच माह में पूरा करता है और अक्ष पर इसका एक चक्कर जो होता है दस घंटे चालीस मिनट में होता है। चंद्रमाओं की संख्या लगभग तिरपन होती है। तो सूर्य की एक परिक्रमा उनतीस वर्ष पाँच माह, अक्ष पर एक चक्कर दस घंटे चालीस मिनट और चंद्रमाओं की टोटल संख्या तिरपन होती है। चलिए अरुण को देखते हैं तो सूर्य के चारों ओर जो एक परिक्रमा होती है इसका चौरासी वर्ष में होती है। अक्षों के चारों ओर एक चक्कर इसका सत्रह घंटे चौदह मिनट में होती है और चंद्रमाओं की संख्या लगभग सत्ताईस होती है। वरुण सूर्य की एक परिक्रमा जो होती है एक सौ चौंसठ वर्ष में होती है। अक्ष पर एक चक्कर सोलह घंटे सात मिनट और चंद्रमाओं की संख्या तेरह होती है। तो जो वरुण होता है इसका सूर्य की एक परिक्रमा जो होती है एक सौ चौंसठ वर्ष में होती है। अक्ष पर एक चक्कर सोलह घंटे सात मिनट में होती है। चंद्रमाओं की संख्या तेरह होती है, थर्टीन। ठीक, चलिए क्षुद्र ग्रह क्या होता है? तो तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अलावा और भी कई छोटे छोटे पिंड होते हैं जो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। तो तारों, ग्रहों और उपग्रहों के अलावा भी कई छोटे छोटे पिंड होते हैं जो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं, इनको हम क्षुद्रग्रह कहते हैं। ये जो होते हैं ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। तो ये कहाँ पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। ठीक, और चारों ग्रहों उपग्रहों के अलावा और कई छोटे छोटे पिंड जो होते हैं उनको सूर्य के चारों ओर घूमते रहते हैं, उनको हम क्षुद्रग्रह कहते हैं। चलिए उल्का पिंड क्या है? तो उल्का पिंड चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उल्का पिंड कहलाते हैं। तो उल्का पिंड क्या होता है? जो चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसको हम उल्का पिंड कहलाते हैं। ठीक, चलिए नक्षत्र मंडल या तारामंडल क्या होता है? तो तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाए गए पैटर्न को तारामंडल कहा जाता है। तो तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाए गए पैटर्न को तारामंडल कहा जाता है। उदाहरण उर्सा मेजर या बिग बियर। तो उदाहरण के रूप में उर, उर्सा मेजर या बिग बियर। जिस और अब हम बात करते हैं सबसे आसानी से पहचाने जाने वाले नक्षत्रों में से एक है सप्तऋषि, जिसको सात सप्त सात या ऋषि संत भी कहते हैं। या सात तारों का एक समूह होता है जो उर्सा मेजर नक्षत्र मंडल का भाग होता है। ठीक, तो तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाए गए पैटर्न को हम तारामंडल कहा जाता है। उदाहरण के तौर पे उर्सा मेजर या बिग बियर सबसे आसानी से पहचाने जाने वाले नक्षत्रों में से एक सप्तऋषि होता है, जिसे सप्त या सात ऋषि संत कहते हैं, या सप्त तारों का एक समूह होता है जो उर्सा मेजर नक्षत्र मंडल का भाग होता है। चलिए उत्तर तारा उत्तर दिशा को दर्शाता है। तो जो उत्तर तारा होता है उत्तर दिशा को दर्शाता है, इसे हम ध्रुव तारा भी कहते हैं। आकाश में सदैव एक ही स्थिति में रहता है, तो उत्तर तारा दिशा को दर्शाता है, ध्रुव तारा भी कहा जाता है। आकाश में सदैव एक ही दिशा में या स्थित रहता है। ठीक, प्रकाश की जो गति होती है, प्रकाश की गति तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड होती है। तो प्रकाश की गति कितना होती है? इसको तीन गुणे दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड भी कहा जा सकता है या तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड कहा जाता है। सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगभग आठ मिनट लगता है। तो यह प्रश्न पूछा भी गया है एसएसटी में, तो सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो टोटल आठ मिनट लगता है। ठीक, ज्योतिषी या जो खगोलीय पिंडों और उनकी गति का अध्ययन करते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको ज्योतिषी कहते हैं। ज्योतिषी जो खगोलीय पिंडों उसकी गति का अध्ययन करते हैं। ठीक, आर्यभट्ट जो थे वो प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। नील आर्मस्ट्रांग 20 जुलाई 1969 को चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। नील आर्मस्ट्रांग 20 जुलाई 1969 को चंद्रमा की सतह पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर वलय हैं। तो बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर वलय हैं। सबसे बड़ा ग्रह जो है बृहस्पति है, वहीं सबसे छोटा ग्रह बुध है। ठीक, शुक्र और बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है। शुक्र और यूरेनस पूर्व से पश्चिम की ओर हैं। ठीक, तो आज सौरमंडल के पार्ट टू में हमने उपग्रह को देखा। तो उपग्रह क्या होता है? उपग्रह एक खगोलीय पिंड होता है जो ग्रहों के चारों ओर उसी तरह घूमता है जैसे ग्रह सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। ठीक, और यह मानव निर्मित उपग्रह का एक कृत्रिम पिंड होता है या ब्रह्मांड के बारे में या संचार के लिए जानकारी इकट्ठा करता है। ठीक, अंतरिक्ष में कुछ भारतीय उपग्रह हैं जैसे इनसैट, आईआरएस, एजूसैट आदि। ठीक, उसके बाद हमने मंगल के बारे में पढ़ा, जिसमें हमने सूर्य मंगल की कितने दिन में परिक्रमा होती है कि तो सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा छः सौ सतासी दिन में पूरा करता है, अपने धुरी पर एक चक्कर एक दिन में पूरा करता है, दिन चंद्रमाओं की संख्या दो होती है, इसे लाल ग्रह भी कहते हैं। फिर हमने बृहस्पति को पढ़ा, जिसमें सूर्य की एक परिक्रमा जो होती है ग्यारह वर्ष ग्यारह माह लगभग बारह साल में पूरा करता है और अक्ष पर एक चक्कर नौ घंटे छप्पन मिनट में करता है और चंद्रमाओं की संख्या लगभग तिरपन होती है। फिर हमने शनि ग्रह को देखा, जो कि सूर्य की एक परिक्रमा उनतीस वर्ष पाँच माह में पूरा करता है, अक्ष पर एक चक्कर दस घंटे चालीस मिनट में पूरा करता है, चंद्रमाओं की जो संख्या होती है लगभग तिरपन होती है। फिर हमने अरुण ग्रह को देखा, तो सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा जो होता है वह चौरासी वर्ष में करता है, अक्ष के चारों ओर एक चक्कर सत्रह घंटे चौदह मिनट में करता है, चंद्रमाओं की जो संख्या होती है लगभग सत्ताईस होती है। ठीक, उसके बाद वरुण को पढ़ा, इसमें हमने सूर्य की एक परिक्रमा एक सौ चौंसठ वर्ष में पूरा करता है, अक्ष पर एक चक्कर सोलह घंटे सात मिनट में करता है, चंद्रमाओं की संख्या तेरह होती है। फिर हमने क्षुद्रग्रह देखा, तो क्षुद्रग्रह क्या होता है? जो तारों ग्रहों ग्रहों के अलावा और भी कई छोटे छोटे पिंड जो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं उनको हम क्षुद्रग्रह कहते हैं। ये मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच पाए जाते हैं। चट्टानों के छोटे छोटे टुकड़े जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उल्का पिंड कहलाते हैं। तो चट्टानों के जो छोटे छोटे टुकड़े होते हैं जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं उसको हम उल्का पिंड कहलाता है। ठीक, नक्षत्र मंडल या तारामंडल क्या होता है? तो तारों के विभिन्न समूहों द्वारा बनाए गए पैटर्न को तारामंडल कहा जाता है। उदाहरण के तौर पर उर्सा मेजर या बिग बियर। ठीक, सबसे आसानी से पहचाने जाने वाले नक्षत्रों में से एक सप्तऋषि होता है, जिसको हम सात सप्त सात या सात ऋषि संत भी कहते हैं, या सात तारों का एक समूह होता है जो उर्सा मेजर नक्षत्र मंडल का भाग होता है। ठीक, उसके बाद हमने उत्तर तारा या उत्तर दिशा को दर्शाता है, इसे हम ध्रुव तारा भी कहते हैं। आकाश में सदैव एक स्थिति में रहता है। प्रकाश की गति कितनी होती है? लगभग तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड या तीन गुणे दस की घात आठ मीटर पर सेकंड होती है। सूर्य के प्रकाश जो होता है पृथ्वी तक पहुंचने में कितना समय लगता है? तो लगभग आठ मिनट लगता है। ज्योतिषी को हम लोग क्या कहते थे? जो खगोलीय पिंडों उनकी गति का अध्ययन करते हैं उसको हम ज्योतिषी कहते हैं। आर्यभट्ट प्राचीन भारत के प्रसिद्ध खगोल शास्त्री थे। नील आर्मस्ट्रांग ने 20 जुलाई 1969 को चंद्रमा की सतह पर एक कदम रखने वाले व्यक्ति थे। बृहस्पति, शनि और यूरेनस के चारों ओर वलय है। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति है। सबसे छोटा ग्रह बुध है और बुध और शुक्र कोई का कोई भी उपग्रह नहीं है। तो आज हमने इंपॉर्टेंट था सेशन, क्योंकि यहाँ से ईवीएस में एसएसटी में तो पेपर पूछा ही जाता है प्रश्न, लेकिन ईवीएस में भी आपको जो अलग से तीन चार नंबर के प्रश्न आ जाते हैं वो प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं। तो इम्पॉर्टेंट था, इसकी मैंने दो क्लास में सौरमंडल को कवर कर लिया। और अब CTET का एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है, तो आप लोग अपनी तैयारी में लग जाइए। मैं अपने चैनल पर ईवीएस की और एसएसटी की मैराथन क्लास ले ली है, आप लोग उस मैराथन क्लास को देख लीजिए, उसकी playlist मैंने बना दी है। अब मैराथन क्लास देख लीजिए और प्रैक्टिस कीजिए। ऑनलाइन वाले जितने भी पेपर हुए हैं, ऑफलाइन वाले भी जितने पेपर हुए हैं, आपको उस सबको दो बार लगा डालिए, आपका CTET बहुत ही अच्छे नंबर से पास होंगे, मेरी गारंटी है। और अगर आप ऑनलाइन वाले पेपर का सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो डेली हमारे चैनल पर ऑनलाइन वाले पेपर की प्रैक्टिस भी कराई जाती है हर सब्जेक्ट की। आप लोग हमारे चैनल के साथ भी जुड़ सकते हैं। और आपको आने वाले समय में एक से दो दिन के अंदर सीडीपी की महामैराथन क्लास भी मिलने वाली है, तो उसके लिए भी आप लोग तैयार रहिएगा। उसका Telegram join कर लीजिएगा, उसमें नोटिफिकेशन दे दिया जाएगा कि अगली क्लास सीडीपी की मैराथन कब आएगी। तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में मैंने टेलीग्राम लिंक दिया है, उसको आप लोग जुड़ जाइए। आपको प्रॉपर तरीके से टॉपिक वाइज क्लासेस मैंने सारी कराई दी है, सबकी playlist बना दी है। एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ करवाया है, क्योंकि CTET को अगर पास करना है तो एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ आपको पढ़ना ही पड़ेगा। तो संपूर्ण निचोड़ के अंतर्गत एसएसटी के अंदर मैंने क्लास सिक्स सेवन्थ एट के geography हिस्ट्री को कराया है, क्लास थर्ड फोर्थ फिफ्थ के ईवीएस को करा दिया है, मैंने संपूर्ण एनसीईआरटी कराया है। तो आप लोगों को सब वीडियो playlist बना दी है, आप लोग उसको भी देख सकते हैं। अगर उसको देखने का आप समय भी नहीं है, आप लोग उस पूरा एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ की मैराथन भी कराई है, तो आप लोग मैराथन देख लीजिए और प्रैक्टिस करिए। आप लोग CTET को आसानी से क्रैक करेंगे, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करेंगे। जो मेरे चैनल के साथ जुड़े हैं वो लोग आसानी से CTET को फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करेंगे, बस प्रैक्टिस करते रहिए। तो आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं, कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।